आदाब नाजरीन, मैं अकोला महाराष्ट्र से Dr Rehan Khan। आज हम शनाख्त करेंगे हरा chiraita की। चूँकि इसका जो पंचांग होता है, जो सालिम पौधा होता है, वो सुखाने पर हरा ही रहता है, सब्ज़ी माइल रहता है, इसीलिए इसका नाम हरा chiraita है और मार्केट में भी इसी नाम से ये दस्तयाब होता है। और जो दूसरा chiraita होता है, जो chiraita तल्ख होता है, जिसका लैटिन नेम स्वेटरा chiraita है, वो उसका जो पंचांग होता है वो थोड़ा सा सियाही माइल होता है। तो ये चूँकि इसकी एक मुतफरिक शनाख्त है, लिहाजा इस नाम से इसे जाना जाता है। इसका जो संस्कृत नाम है वो kal megh है और Andrographis paniculata इसका लैटिन नेम है। मराठी नाम इसका भूनिम्ब है। हालांकि भूनिम्ब नाम से काफ़ी चीज़ें मिलती हैं। भूनिम्ब जैसा कि स्वेटिया chiraita का भी मराठी में नाम भूनिम्ब है। Andrographis paniculata जिसके ताल्लुक से ये वीडियो है उसका नाम भी भूनिम्ब है। जो chiraita शीरी हैं उसको भी भूनिम्ब ही कहा जाता है मराठी में। तो बहरहाल नाम जो है वो आप बेहतर है कि इसका लैटिन नेम से आप इसे याद रखिएगा। किरियात इस नाम से उर्दू किताबों में लिखा गया है या kal megh भी कहा गया है। तो ये इसके नाम थे। इसका जो मिजाज है वो गर्म व खुश्क अव्वल दर्जे में है, जबकि स्वेटिया chiraita जो होता है उसका मिजाज गर्म व खुश्क दुअम दर्जे में होता है, इसीलिए वो ज़्यादा मुअस्सिर होता है। हालांकि गर्मी के जो बीमारियां होती हैं उसमें Andrographis paniculata जिसके ताल्लुक से ये वीडियो है वो ज़्यादा बेहतर होता है, ख़ासतौर से हिद्दत या रिक्कत के मसाइल में। इसके अफ़ाल व ख़वास समझ लीजिए। ये ज़बरदस्त किस्म का मुसफ़्फ़ी खून है, जिगर की इस्लाह करता है, कातिल किर्म शिकम है, मुफज्जिर औराम है, मुहल्लिल औराम है और दाफ़ हुमयात है। ख़ासतौर से नौबती बुखारों में इसका बेहतरीन इस्तेमाल है। और जो फ़िलहाल का ज़माना चल रहा है कोरोना का या निमोनिया का, उसमें इसके काफ़ी अच्छे नताइज मिले हैं। अब इसके नुस्खा जात नोट कीजिए। पहला नुस्खा जो कि मोहतरम हकीम शाहिद बदर फलाही साहब का है, उन्होंने इसका निमोनिया में और दूसरे बुखारों में बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया है। हमारे यहाँ एक वैद्य है जो इसका कोरोना में जिसकी यानी उनकी रिसर्च इस पर शुरू है। तो बहरहाल बुखार, तमाम किस्म के बुखारों पर और ख़ासतौर से निमोनिया के बुखार पर ये एक बेहतरीन नुस्खा है। इसके तीन अज्जा है, गिलोय है, अफसंतीन है और हरा chiraita है। ये तीनों अज्जा हम वज़न मिकदार में लेकर इसका जोशांदा दिया जाना चाहिए निमोनिया के मरीज़ों को। तो ये एक नुस्खा हो गया। अगला इसका नुस्खा है वो भी बुखार के लिए है। उसमें करना यह है कि ऐसे बुखार जिनमें ठंड लगती हो, जिसे हमारे यहाँ आयुर्वेद में शीत पूर्वक ज्वर कहते हैं, उसमें इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसमें करना यह है कि नौ हिस्सा लेना है हरा चिरायते का सुफूफ और उसमें एक हिस्सा मिलाना है काली मिर्च या मिर्च सियाह जिसे कहते हैं उसका सुफूफ। इस तरह एक मुरक्कब इस तनासुब में तैयार करके फिर उसका जोशांदा दिया जाता है। ये नुस्खा सर्दी से लगकर जो बुखार आते हैं उस पर भी कारामद है, नौबती बुखार जिसे कहते हैं। तो बहरहाल अब इसका अगला नुस्खा नोट कीजिए जो कि है स्प्लीनोमेगैली और हिपेटोमेगैली के लिए। उसमें करना यह है कि सरपुंखा और हरा चिरायता ये दोनों अज्जा हम वज़न मिकदार में लेकर इसका या तो आप तीन से पाँच ग्राम की मिकदार में सुफूफ दीजिए या फिर इसका तीन ग्राम का जोशांदा भी इस्तेमाल किया जा सकता है स्प्लीनोमेगैली और हिपेटोमेगैली के लिए। अगला इसका नुस्खा नोट कीजिए जो कि है रिक्कत खून के लिए, या ऐसा कहिए कि जहाँ खून में गर्मी बढ़ गई हो और उसकी वजह से मसाइल लाहक होते हों या फसाद खून में या फिर जिल्दी अमराज में भी ये नुस्खा मुश्तमिल है। इसमें करना यह है कि हरा चिरायता और संदल सफ़ेद ये दोनों अज्जा हम वज़न मिकदार में लेकर फिर इसका खिसियांदा देना है। यहाँ ये बात यहाँ अहम है कि यहाँ खिसियांदा देना है क्योंकि हिद्दत के मसाइल में या रिक्कत खून में, जिसे आयुर्वेद की ज़ुबान में हम रक्तपित्त कहते हैं, उसमें इस नुस्खे का इस्तेमाल है। मज़ीद इसके ताल्लुक से मैं मालूमात दूँ तो फिर आप इसका एक तो फ़र्क याद रखिए कि जो हरा चिरायता होता है वो एक मुख्तलिफ़ चीज़ है, इसका लैटिन नेम Andrographis paniculata है, और जो चिरायता तल्ख होता है वो एक मुख्तलिफ़ चीज़ है, उसका लैटिन नेम स्वेटिया चिरायता है। दूसरा ये फ़र्क है कि जो हरा चिरायता होता है उसका मिजाज गर्म व खुश्क अव्वल दर्जे में है, और जो चिरायता तल्ख होता है उसका मिजाज गर्म व खुश्क दुअम दर्जे में है। तो बहरहाल इस तरह इसमें फ़र्क था। फ़िलहाल के मौसम में जो वबा का माहौल है उसमें चूँकि इसकी ज़्यादा अहमियत है, ये ज़्यादा मुअस्सिर पाया गया है, इसीलिए मैंने इस वीडियो को बनाने का इरादा किया था। तो बहरहाल अब आप हज़रात इसकी शनाख्त कीजिए।
मुशाहिदा कीजिए इन हरे चिरायते के फूलों का। ये फूल बारिश में हमारे यहाँ आते हैं और जो पौधे का तना होता है उससे अलग से एक शाख निकलती है जो कि गुलदारी में तब्दील रहती है। तो ये देखिए इसकी गुलदारी और इसके फूल, इसके जो बीज होते हैं वो भी कुछ इसी किस्म से जौ की तरह नजर आते हैं। और इस पौधे के जो तना है, आप गौर से देखने पर आपको नजर आएगा कि इस पर रुए हैं। ये रुए जो होती हैं ये पूरे पौधे पर पाई जाती है, पत्तों पर भी होती हैं और इसके पत्ते जो होते हैं वो मुलायम होते हैं और इसके जो फूल हैं वो कुछ इस तरीके से नजर आते हैं कि मानो मच्छर इस पर बैठा हो। ये देखिए पौधा बारिश के मौसम में हमारे यहाँ ये कुदरती तौर पर शुमाली इलाके में निकल आता है। तो ये देखिए खेतों में अक्सर ये हमारे यहाँ पाया जाता है। इस पौधे की जो ऊंचाई है वो तकरीबन एक मीटर के आसपास होती है, हालांकि छोटे भी होते हैं ये पौधे। तो ये देखिए कुदरती माहौल में हरा चिरायते का पौधा कुछ इस तरीके से नजर आता है।